तो अपने को समझ नहीं आवे कि आरती के कारण सुख क्या है प्राचीन काल में जा वकत अंदर ठाकुजी बिरा जाएं निजिमंदिर में या गर्भग्र में वा वकत आरती हो यह तब मुखारविंद की जाने मिले और यही लिए आरती को भी ऐसो नियम हतो कि प्रथम चरण की आरती हो है दीनतासु शुरू हो है कि प्रथम जा वकत दर्शन हो है यद्यपी मन की लालसा तो हो है कि मुखारविंद के दर्शन पहले कर ले तो थोड़ी दीनतासु बात आगे बढ़े तो वा मैं सुख आ गए अपने हाँ तो शायद ऐसो नहीं है उल्टो रिवाज है अपने हाँ अंग्रे जन में एक रिवाज है कि भोजन करें न तो और सब स्वाद पहले चख लें मीठो छोड़ दें जो अंत में चखें अपने हाँ तो थोड़ी उतावल हो जाए जो आते ही लड़ू पह लखा जाएं अंग्रे जन में या बात को नियम है कोई भी चीज मिठाई उनके आँधर हो तो वो पहले नहीं खावें सब चीज खा लेंगे बाके बाद सब सु छले वो मिठे को खावें केरल वाले केरल ऐसा ही है केरल में? तो ऐसा जो है यही लिए जो मुखारविंद के दर्शन की जो मिठात है वो सब सु छले आवें बाकी तो चरणारविंद सु ही आरती को वारण शुरू हुए तो प्रसमज़ा आरती के आटा हैं वो चरण के लिए जाएं फिर जानू के लिए जाएं फिर उदर के लिए जाएं फिर वक्ष के लिए जाएं तब मुखाव है ऐसा ही तुरत मुख नहीं आ जाए और एका एक मुख तक पहुँच जानों भी जो है वो थोड़ी थोड़ो अब धत्य है अधिकार के अनुरूप जो है वो चलनों चे क्योंके छलांग मारें उनका भी फिसल भी तो जाएं ना आदमी चलने छलांग मारने के पहले देख ले नो चे एक अपन पहुँच सकें इतनी उचाई है के नहीं जो अधिक होए तो शन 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 नहीं जानो अच्छ है पहुँचेंगे तो सही ना चलन मारने में गिरेंगे, फाइदा का हो लिए किया के लिए मुखारविंद को माधर्य है वो पहले ही ले लोगे तुपर स्वाध की जो यो स्वाध की जो उत्तर उततर आस्वादन की जो गति है मजा क्या है तो वादृष्ठिसू भी जो है वो चरणारविंद में थोड़ो देहनिको देहनिक के जो रूक हैं चरणारविंद उन पे थोड़ी आरती को वारण कर लो उत्तरक तो होते होते मुखारविंद तक पहुंचो तो वाको पूरे आरती वारण को भी कच्छु स्वादे और ये आरती जो है ये प्रभु ही ये आर्थी को निवारण कर सकें वाके लिए के हैं कि आर्थी हन्त तुम आर्थी के दूर करने वाले हो हुर्दय तापह चिंताच निवारणिया दृष्टो पकारे नई वतापो गमिश्यती आर्थी हन्तो तुम हो तुम आर्थी हमारी दूर करो तो आर्थी दूर हो सके बाकि जो प्रभु नहीं आर्थी दूर करें तो भक्त की आर्थी कैसे दूर हो सके क्योंकि भक्त की आर्थी जो है वो भगवद विशय नहीं आर्थी है लवकिक आर्थी तो है इनी और लवकिक दृष्टी तो आर्थ हो तो पुष्टी भक्त तो भगवान के पास रोने नहीं जाएगो आर्थो जिग्यासु रर्था अर्थी ज्यानी चवरत अर्षभव ने जो आर्थ भक्त है वो पुष्टी भक्त नहीं है और इदी पुष्टी भक्त के अर्थ में आर्थ लेनो है वाकू तो भगवत कामनासू भगवल लालसासू जो आर्थ हो गयो है भगवल लालसासू आर्थ ही आर्थ भक्त है यह यहां लेनो चाहिए तो यह जो है वो भगवल लालसासू आर्थ भक्त है लवकित कामना तु आर्थ भक्त नहीं है और या लिये या आर्थिहन क्या है प्रभु को फ्रदय तापह चिंताच निवारणिया दिन भर प्रभु को दर्शन भयोनी जा दिन के परिक्षीन होने पर प्रभु के दर्शन होने की कामना हती वो दिन भी परिक्षीन हो गयो प्रभु के द्वारा आमंत्रित भले नहीं सई आमंत्रन भले नहीं भेजो पर आगय तो इतनो तो व्यवार रखे के नहीं आगय तो सो पूछे आचारी चलने क्या है बहुत सुंदर वचन कि जो भी घर आयो सो अती थी अब हमें कहें जो ज्यानी और वहिरागी होए जो ज्यानमारगी और विरक्त हैं उनके लिए तो हत्यारा भी घर में आयो होई तो अतिति के बराबर है जो हत्या घातुक भी जो है जो घर में आयो तो अपने लिए अतिति के बराबर हो जाए जो ज्यानी अत्वा विरक्त होए चो ज्यानी और विरक्त नहोए तो भले घातुक जो है वो अतिथी के बराबर नहीं होए पर घातुक और घातुक नहीं होए और भले दुश्मन होए पर घर में आयो होए तो अतिथी के बराबर ही होए वाको कसी तो सथकार हुए ही गर में आयो तो ना आयो तो दुश्मनी के कायम है पर घर में आयो तो तो अतिती के बराबर है और वो आतित्ति वाको हुए और ज्ञानी और विरक्त होए तब तो घातु को होए तो भी आतित्ति वाको करनो चाहिए अपने को पता है जैसे भीषम के पाक दे सारे को सारे पांड़ाव ये पूछने गए का महाराज तुम मरोगे कैसे ये बता दो लड़ते लड़ते हम ठगे ऑनी कि आच्छा कूछने आयो मेरे आतिति बनके याचक बनके मांगने आये हो तो तुमको निराश महनी कर सकूँ लो मैं तुमको रहसे बता धूगे, ऐसे मरूगो तो घातो को कोभी क्योंके ज्यानी हातो और भीषन ज्यानी हातो साधरन ज्यानी नहीं हातो भीषन वेरक्षत हातो लोग भाई खामें ऐसा हो जाको वही राग्ये ऐसा हो तो यालिवाने अपनो मरण को उपाए भी पूछने आए तो उनको अतिति मान के अतिति कुझे अपेक्षित हो तदुत भने अपेक्षित के उचित वाको सत्कार करनो अप एक शोचित सत्कार के अनुरूप उनको वो रहत से बता दियो कि लो ऐसे डंग सु मारियो तो में मर जांगा क्योंकि विरफ कहतो ज्ञानी हतो तो वान याईशू कैंकि भले हम आमंत्रित नहीं आए अना मंत्रित आए पर अना मंत्रित भी आए तो और तिथी है नहीं और तिथी मनने क्या समझे नहीं जाकि आने की तिथी निश्चित नहोए जाकि आने की तिथी निश्चित होए वो और तिथी नहीं किराए वो तो निश्चित है वाकि तिथी के या तिथी को आएगो आतिथी को मतलद ये कि जो निश्चित नहोए ऐसी तिथी के दिन आ जाए और वाको सथकार करे तब तो सच्योग्रह तो क्यवाव है ति कहिए कि भला हम कैसे भी है अना मंत्रित आई हैं पर आतिथी तो है ना अना मंत्रित है यह सुई हमारे को आमंत्रण तुमने तिथी नहीं दीती, मयमारम से सक्षपा साल में आयो नो, इन रात्रिन को शरक काली इन रात्रिन की तिथी हमको तुमने आमंत्रण के लिए नहीं दीती तो चलो अना मंत्रित मानो, पर अतिथी तो मानो हमको अतिफि मही मानो ये क्या ऐसो मुश्केल है और अतिफि मानो तो कम सु कम अपेक्षोचे तो सत्कार करो हम इसा कितुनों तो सत्कार कर कहें कि दिन भर तापसु तपी है दिन भर तापसु तपी है इतनों ही नहीं आंतर बाई ही उभय विध तापसु हम तपी है और उभय विध तापसु तपी है हर्दय तापह चिंता चा निवारनिया। ना केवल हर्दय में ताप है पर अब चिंता भी हो रही है कि दिन भर तो हमने या आशा में बितायो कि चलो वीज जाएगो। यह जो रात्री है या में भी यदि यही हमको नहीं चरण मिले। तो चिंता भूने लग रही है कि अब क्या होईगो। अब कौन से समय लानो। अरे के हैं ज्ञान मार्ग के तरसु भगवान के चरणारविंद को ध्यान दरो इतनी यदि चरणारविंद की आ सकती है। तो चरणारविंद को ध्यान दरो। चरणारविंद को ध्यान दरो। पहले भी तो वाने कराओ नो। ध्यान मंगलम। भगवान के चरणारविंद जो है वो तो ध्यान मंगल है। तो ध्यान मंगल चरणारविन्द को ध्यान धरवगे तो तुम्हारो मंगल हो जाएगो यह और को एका ऐसे मुरक बनायो जासे के यह तो शृती रूपा हैं सारे रहए से पता है उनको प्रभु के सारे रहए से पता है वाले यह कहें कि नहीं नहीं अस्माविर हृदये स्थापितम ये चरनारविंद तो हमारे हृदय में तो कफसु स्थापित है कफसु इनको कैद कर रखे हैं हृदय में स्थापित हैं चरनारविंद यालिये तो दुखी है अरे बोले हृदय में स्थापित हैं प्रानायाम करें, शीरशासन करें, फूर्द्वासन करें, हलासन करें, पचाश धंके यम नियम ध्यान धारणा प्रत्यास सब करें। क्यों करें, क्यों के हर्दाय में फद्वद्वत् चरनारविंद स्थिर नहीं हो पावें। यह कहें, वो तो जिनकों लवकिक टाप और लवकिक जो है वो चिंता दूर करनी हैं, वो यह सब कर्ष्ट करें। यह तो कहें, काहे को देह दमत साधन कर मूरखजन, विद्यमान आहनंद तजी चलत क्यों आपाते। हमारे तो जू सामने प्रकट हो गए, अब अपत पर हम क्यों जाएं। हम जो हैं वो न तो सीर्श Hersani करें न हम प्रहना है करें। हमने तो एवा थटय में साफित कर रख्यो है, बिना प्रहना है अंकर अब करें। हम प्रहण दमको प्रहण को प्रहण में दबा के नहीं रखनो पड़े। हुआ को प्रिश्य डालो तो चींज दबी रह ना जईल कले है तो बाध फ्रिश्य डालो हवा को तो वो ब्लय डबी हो ग्याओ तो ऐसे बत हर्दय में जो तोरे चरणारविंद हमने पधराए हैं वाकु प्रान सु दबा के हम नहीं रुकेंगे वो तो सता ही रुके बहें बलकि प्रान उनके ठीके बहें कि हर्दय में चरणारविंद स्थापित हैं बिलखी बिलखी जो बिहार थल रोती ना, पीर उठेते हियरो हमारो टूक टूक होत ध्याई प्राण नास जो कसक निजिक होती ना, तन जर जातो जो न असुआ धरत आली, प्राण कढ़ी जाते जो प्रतीत उर होती ना, जो प्रतीती हिर्दय में नहीं होती चरणार विंद्य की, अनावरत हिर्दय में तेरे चरणार विंद्य की प्रतीती कायम हैं, स्थ्र हैं, हमको साधन म सुनी साधनी पड़हे हमारे गरा दुनिया साध है हमने जैसे चर्णारविंद को निरूपण कियो वा निरूपण सु लेके दुनिया जो है वो साधे है कैसो कैसो चर्णारविंद घृदय में होने चाहिए हमने बतायो संचिंते भगवतस चर्णारविंदम वज्रांकुषत भजसरो रुहलांचनाध्यम उत्तुंग रख्त विलसन नकचक्रवाल जोतना फिराहत महद घृदय अंतकारम ये तो हमने गाम को बतायो अरे बोले जब दवा बताई तुमने तब क्यों बीमार जब दवा जाना और फिर क्यों बीमार तो एक कारण है जो आदमी ज्यादा दवा खावे न वाके रोग ज्यादा कॉंप्लिकेटेड हो जाए जो कम दवा खावे वाके रोग जो है वो कम कॉंप्लिकेटेड हो जाए एकाद रोग सुवाके एकाद दवा इसुवाको रोग दूर हो जाए अनावरत जैसे आप दवा खाते रहो अब जैसे हेलो पैसी में तो ऐसा बहुत है अब जैसे एक सामाने बाद बताओ मंदागनी है मंदागनी है आई अरवेद में पूछा तो क्या क्यों यह थोड़ा अधरक तो रस निचोड़के खालियो करो मंदागनी दूर हो जाएगी तो रोज पावभर ही अधरक आप खाते हो तो और वाके बाद जब मंदागनी पन पे तो वो पर अधरक के रच्प वो मंदागनी निवरत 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 करक उतनो तो खाई रहे वाख खोराक रोजी अब वाके बाद वो मंदागनी थोड़ी कोई आयरुवेद के या उपाय सुदूर होईगी वाकू तो कोई ज़्यादा पावर वाली चाहिए है तो कि उतनों तो रोज की वाकी खुराक है जितनों वईदिराज बताव है एक चमचा भर के अधरक तो रस की जाईए उतने एक चमचा जितने अधरक को एक चमचा भर के रस जितने अधरक सोतो है उतनों आप रोज अपनी खुराक में रख लो अधरक वाके बाद भी थोड़ गिन बाद मंदागनी हो सके वो मंदर नहीं वो एक चम्च आगर के रस्त थोड़ी ठीक हो जाएगी उतनी तवा को पचे है दवा तो वो जानकुद जिनको दवा पचे है उनके लिए तो ज़रा पाउरफुल डोस चाहिए उनको ऐसे हलके डोस हो रोख ठीक नहीं हो गए तो हरदय उरदय में पधरा नहीं की बात तो उनको पच गई है पधरा रेक्याएं वो सब प्रॉब्लेम योगीन की है उनके मद में ये प्रॉब्लेम है कि हरदय में कैसे स्थिर करनो क्योंकि उनको हरदय बटक तो फिर यहाँ एकाद अपसर आ जाए तो तो उनको हरदय भटक जाए साधना से, मने प्राणायाम करके, अन्य छोड़के, जल छोड़के, अनिलाहार करके, बड़े-बड़े विचित्र विचित्र आसने जमा के बैठें, ध्यान लगा के भगवान के चरण को, और ये काद अफसरा ना चीद, उनने करिए हरदय भटक अपने हमार्ग से, वो तो तूट जाए, ऐसी थोड़ी कोई प्राब्लेम है, सस्ती प्राब्लेम या, रदय में पदराने की जो बात हती, वो तो इतनो डोस तो हमने पचा लिए है, इतनो अधरक तो रोज खावे तब हम जी है, अब बीमारी फिर मंदागनी भई, तो अब कैसे करना हो, अब भई दिराज परेशान के भई जितनो डोस लिखे तो, एक चमचा अधरक रोज की नो तो मंदागनी दूर हो जाए, उसके रोज की खुराग नहीं है इनके, अब कौन सी दवाई बतानी, तो कहें के हरदय ताप, जो हमने असमा भिर हरदय ये स्थापित ह पर ही रख्यो है भगवत चरनारविंद, हमारे को तकलीफ ये है कि न बहित समाय आती, हुर्दय में जो स्थापित चरन है, वो बाहर कैसे आवे, ये हमारे को तकलीफ है, बाहर आजाए तो हमारो रोग दूर हो जाए, बाहर नहीं आ रहे है, या के लिए हमको आरती हो रही है, बाहर आजाए हुर्दय में पद्राय रखे हो चरन, तो हमारो जो है, वो आधी दूर, हमारी आरती जो है, वो दूर, पर बाहर नहीं आ रहे हो है, ये हमको तकलीफ है, अब तू चाहे, तो हमारे हुर्दय में जो चरन पद्राय रखे हो हमने, वाको तू चाहे तो बाह वो गमिष्यति, यह बड़ा सुन्दर पद हैं अंसु वाइध्याम दीजिए, ऐसे कहे जाए, कि लवकिक उपाय जितने हैं वो दृष्टो पकारी होने, और शृति के उपाय जितने हुएं वो अदृष्टो पकारी होने, जैसे स्नान करने सु सच्छता आएगी, यह दृष्टो पकारी उपाय है, नहा के देख लो, सच्छ जल सु स्नान करो, तो शरीर जो है, वो सच्छ हो जाए, शरीर की जो सच्छता है, यह दिखला ही देने वालो अनुभव में आने वालो जल के द्वारा कियो जातो उपकार है पर शरीर शुद्ध हो जाएगो, यह दृष्टो पकार नहीं है, जैसे होस्पिटल, बांबणिया उमको बता रहे हैं तो एक बात, उसने किशन गड़ने, के वाके साथ एक क्लास्मेट हातो, यह भी गांधिवादी, बांबणिया भी, वो भी गांधिवादी, दनो जन्ने साथ होस्टल में रहते थे, एक दिन क्या भेव कुछी वाटर स्केर सिटी हाती, खाली लेटरिन में जला रहे हातो, यह हातो, गांधिवादी प्लस ब्रामण हातो, वो गांधिवादी प्लस अरिजन हातो, वाणी कि एक एच्छा जल नहीं आ रहे हातो, लेटरिन में सुझल लेकर ना लेंगे, अब बांबणिया गांधिवादी तो पको, वो ब्रामण हातो, वाणी कि यहार लेटरिन के जल चेकार जल लेको ना नी पने है, वो आ नअ है ना लियो। क्योंकि दृष्तह पकार में वाकि बुद्धी है.ancyरीर कु साफ करना इतनी ही बुद्धी है, शुद्ध करने की बुद्धी नहीं है वाकि या की बुद्धी शास्त्र के आधार पे जो के ब्राम्हन वंश्म है गांधिवादी बयो तो का बयो वो संसकार तो मन पे सुगय नहीं ब्राम्हन अत्व के ब्राम्हन अत्व के संसकार मन पे सुगय नहीं यहां के लिए वाकु शुद्धी को विचार है, मने अद्रिष्टो पकार को विचार है, यहांस वो यह कहके नहीं भई, जैसे स्वच्छ जलसू शरीर स्वच्छ हो गया है, ऐसे शुद्ध जलसू ही शुद्ध हो सके, अशुद्ध जलसू शुद्ध नहीं हो सके शरीर, पर अपने होस्पिटल को शुद्ध नहीं मानी जाए। स्वच्छता एक दूसरी चीज है। कुछ लोग क्या समझें कि शुद्धता मने स्वच्छता, स्वच्छता मने शुधता। ऐसे नहीं। दृष्टोपकार एक अलग चीज है, पर यह जो अदृष्टोपकर है, मने भगवान को अपने ह्रदय में पधराने सु, सारे भगवान के चरणको ह्रदय में स्थिर करने सु, सारे पाप दूर हो जाएंगे। अरे पाप ही नहीं दिखें दुनिया में तो पाप की निवर्स्टी कैसे दिखेंगी। सारे कश्ट, सारे क्लेश दूर हो जाएंगे पर पाप दीखते हों, कोई के माथे पर लिखे हो है पापी के माथे पर के पापी है। न कोई पुन्हे अत्मा के माथे पर पुन्ह लिख्यो रहे न कोई पापी के माथे पर पाप लिख्यो रहे सब के चेहड़ा ते एक जेसे ही है तो पाप और पुन्ह ये तो अद्रष्ट है दिखलाई नहीं दे ऐसी वस्तु है इनके निवर्ति या इनको जो संचय है उपचय है वो भी नहीं दिखलाई दे तो अदर्ष्ट उपकार जो है वो दिखलाई नहीं दे भगवान के चरण को हरदय में ध्यान धरने सूप आप निवर्त हो जाएंगे कहां दिखलाई दे के निवर्त भय के नहीं भय अपन को इतनों दिखलाई दे कि थोड़ी देर ध्यान धर्यों हुरदय में प्रभू के चरण को तो हुरदय में चरण को ध्यान धर्यों उतनों तो दिखलाई दे पर वासु पाप निवर्त भै ये तो दिखलाई नहीं दे तो चरण कूह दय में धरने सू जो पाप, ताप, प्लेश, निवर्त होएं हैं वो सब अद्रिष्टो पकार हैं और ऐसे अद्रिष्टो पकार कुते पचा के बैठी हैं इनके रोज को खोरा के जो यानि यह कहें कि अब यासू अद्रिष्टो पकार तो गाम को हम बतावें कि कैसे कैसे काम करने सू, कैसे नाने सू अद्रिष्टो पकार शुद्धी को हो जाए कैसे संध्या करने सू अद्रिष्टो पकार मन वानी को हो जाए कैसे जो है वो यग्य करने सू क्या अद्रिष्टो पकार हो जाए जीव को ये सारे अद्रिष्टो पकार तो गान को हम बताने वाले हैं अब ये तू हमको मत बता हमको तो अब वाकि जर्रक नहीं है हमको वासू उपर जो है अब आवश्यक्ता है कि हमको तो दृष्टों पकार सुतु बता के असो क्या का देवा इतनों तो हमको पता है तो यह के लिए को करें कि दृष्टों पकार है नहीं वह ताप होगा विश्य की जो अदृष्ट को है वो तो हमको पता है सब कैसे कैसे अदुर्फ सोपकार हो सकें वो सब हम जाने अस्मा भिर हर्दये स्थापितम और या लिये हमने तेरो चरण हर्दये में स्थापित कियो पर वो हर्दये में स्थापित कियो चरण भी जो है वो बाहर नहीं आवे है यासु अभमकु ताप और चिंता हो रही है अतस्त्वया बहिस्थापनियम। तु ऐसो क्यों नहीं करें। तो जो हमने हरदय में चरण स्थापिट कियो तेरो वह चरण को तु जो है वह बहिस्थापन कर दे तो बस हमारा ताप दूर कर जा। चरण पंकजस्या तु भगवता शटगुणा नहीं। अब चरण के स्थापन की इतनी लालसा है तो चरण को थोड़ो कशी महात्मी बताने चेजिए। यहां के लिए चरण को महात्मी बतावे है कि जैसे तेरे में शटगुण है एश्वर्य वीर यश्श्री ज्यान वईराग्य। ऐसे ही तेरे चरण में भी छे गुण हैं। और वो एक गुणन को तुति करे है चरण के। प्रणत कामदम। प्रकरशन ये नता अनन्य शरना तेशां कामदम अभिल शितार्थ दात्री। जो प्रणत हैं जो जुक्यव हैं जो दीम हैं पर नत होनो एक दूसरी चीज है और प्रणत होनो दूसरी चीज है। जुकनो और प्रकरश्ट रूप सुनत होनो अच्छी तरह जुकने को मतलब क्या के अनन्य शरना। दूसरे की शरण में अनन्य शरण होने को मतलब प्रणत होनों है और खाली नत होने को मतलब ते रहे यहां भी जुके, यहां भी जुके, जितने देवाई सब के आगे जुके हमारे यहां राय साप करके एक बंबई में दे तो राय साथ सुबह उठके और गुलेश्वर में जितने मंदिर है न सब मंदिर में जावे सब मंदिर में जाके ठाकुजी के आगे जुके राम, हनुमान, मंबा देवी सब के आगे जुके ऐसे जुके और फिर जटका दे एक दिन हमने पूछे में भाई ये न अपने बाल कृष्ला अल्फू भी आके जुके और फिर जटका दे तो हमने कि ये नमस्कार तो करा है जुके है ये तो ठीक है नमन नो तो ठीक है पर ये जटका क्या है तो हमने कि जटका या बात को है कि हम तुम देवता हो, या कि लिए तुमको नमस्कार, तो तुम हमारो काम अभी तक पूरो नहीं करो हो, तो हमारे क्या काम के है, वा को जटका है, अब वा के काम पूरो नहीं हो, या कि लिए जितने देव है, हनुमान जी के मंदिर में, पंच मुखी हनुमान में जावे, श् जटका भी दिया है, तो वो नमन है, प्रणाम नहीं है, यह जो है, वो नमन है, सब देवता है, सब के आगे जुकनो, पर वाह जुकने में एक जटका रह बयो है, वो जटका के तुम करते हो तो तुमको नहीं, तो दूसरो देवता तयार है, वाह प्रागे भी चुकने तयार ह तो वह नमन में एक जटका जब वो हट जाए अन्यशरण को जटका है वो जब न दो उनको तो प्रणत के वाराजी या लिए कहें कि प्रकर्षेन ये नता अनन्यशरण तेशां कामदम अभिलाशितात दाती जो प्रकर्षेन जो तेरे अनन्यशरण जो है तेरे उनके काम को अभिलाशित अर्थ को देने वाले है इश्वरेव तथा विधो पवती तत्रत्यकामस तबधेर ग्रहीतुम नशक्यते इसी प्रणतत का मुक्ता जो भी कुछ कामना है सारे कामना को पूर्ण का अकामस सर्वकामोवा मुक्षकाम उदारदी तिवरेण भक्ति योगेन यजेत पुरुषम परम अकामो होए सर्वकामोए मुक्षकामोए जो भी कामना है उन सारी कामना को यजेव पूर्ण करने वालों कोई स्वरूप है तो वो तो परपुरुष स्वरूपी है और जो देव स्वरूप है वो तो कामई स्टेर हर्तक ज्याना प्रपध्यन्तेन्य देवता एक-एक कामना की पूर्ती के लिए एक-एक देव स्वरूप प्रभुने लियो है और जो कामना की पूर्ती के लिए जो देव स्वरूप लियो है वा देव स्वरूप सु वही कामना की पूर्थी हो सके सब देव सु सब कामना की पूर्थी नहीं हो सके कामे इस्ते ही हृतक ज्याना प्रपध्यन्तेन्य देवता तंतं नियम मास्थाय प्रकृत्या नियता सया योयो याम्यमतनु भक्त तो वान ऐसी एक-एक कामना की एक-एक प्रकृति के नियमन के लिए एक-एक देव के रूप है पर जो परपुरुष को रूप है वो तो अकाम, सर्वकाम, मोठ्षकाम अत्वा भक्ति काम सब के लिए जो है वो भजनी ये रूप है तिम्रेण भक्ति योगेन, यजेत, पुरुषक परम याकर ये ये जो है वो महाँत्मी सिवाए परमेश्वर के साक्षाथ परमात्मा के और कोई में नहीं है जो अवर देवतान के रूप हैं उनमें ये माहत्मी नहीं है जैसे साक्षात परमात्मा परमेश्वर में ये सामर्थ है वैसो ही ये सामर्थ जो है वो परमात्मा के चरण में जरूर है या तरह की चरण की स्थुति का लई है इश्वरे व तथा विधो भवती तत्रत्या कामह तब धेर ग्रही तुम नशक्यते इसी प्रनतत को मुक्तम पर इश्वर जो तुमकू देनों चाहे है तुमारे मन में जो काम है वो तो ठीक है तुम मांगोगे तो इश्वर तुमकू जो देनों चाह रहे है वो तुम स्थब्द हो के नहीं मान सको स्थब्ध मने क्या ? जैसे लहर आवे और आद नियों खड़ो हो जाए वा को नहीं स्थब्धता स्थब्ध हो जाओ इश्वर क्या आगे ? गीता में आवे न ? आसुरी संपत्ती में स्थब्धता को वर्णन आवे है इश्वरो हम हम भोगी ? अवे न स्थब्ध ? बोलो तो श्लोग ? आध्योगी जनवानस्ती कुन्नी उसमें सदश्वा इप्धता से इच्छे ज्ञान हो जाए ? अने विचिते वे ब्रहंता मोह जाले समावदता तो सश्था काम भोगे तो सजन दियोगी ? आत्मसंभाविता जनमान म हमे अदाता तो इश्वर सु जावखत कोई ? अपने काम जो है । व कोई तरह कभी acquire काम , भक्सिकाम , शारे काम जो है वो इश्वर शु जो है वो पूर्ण हो सके तो तुम क्या चाह रहे हो, और इश्वर तुम क्या देनो चाह रहे हो है, वाकि कभी तुलना करी तुम न, याकि तुलना करो तो तुम कु मांगनो आएगो, यह तो मांगनो भी नहीं आएगो, यह तो मांगने में भी आदमी गड़बड़ा जाएगो, जा वकद धुरू प् अब मैं क्या मांगू?